नमस्कार, महाशिवरात्रि आने वाली है और हम सभी शिव से कनेक्शन कर रहे हैं। शिव का ध्यान करें, शिव यानी कि कल्याणकारी बाबा भोलेनाथ, शिव शंकर, शिव शंभु, शिव जी नीलकंठ रुद्र और हमेशा अनिष्ट नामों से जाने जाते हैं। लय और प्रलय को दोनों को अपने अधीन किए हुए हैं। भगवान शिव सौम्य आकृति और रौद्र रूप दोनों के लिए विख्यात है। सृष्टि की उत्पत्ति हो, स्थिति हो, श्रृंगार हो, सभी के अधिपति शिव ही है। शिव अनादि और सृष्टि प्रक्रिया के आदि स्रोत है। काल है, महाकाल है और ज्योतिष शास्त्र के आधार हैं। हिंदू देवी देवताओं में भगवान शिव शंकर सबसे लोकप्रिय हैं। देवों के देव हैं, महादेव हैं और असुरों के राजा भी उनके उपासक थे। और अगर आपके ऊपर भी किसी प्रकार के ग्रह दोष हो, काल सर्प दोष हो, राहु दोष हो, सबसे ज्यादा उत्तम उपाय भगवान शिव की पूजा ही बताई गई है। बड़े से बड़े ग्रहों के कष्ट हो, उसकी शांति के लिए बड़े से बड़ा जीवन पर कष्ट हो, उसकी शांति के लिए भगवान शिव की आराधना और शिवलिंग की पूजा का विधान आता है। शिव जी जी बहुत ही लोकप्रिय हैं और क्यों है? क्योंकि वो बहुत ही सरल हैं, भोलेनाथ हैं। इनकी आराधना, इनकी पूजा सब बहुत ही सिंपल होती है। यदि सच्चे मन से एक बार इनको याद कर लें तो वह प्रसन्न हो जाते हैं और किसी प्रकार की ज्यादा तामझाम की जरूरत नहीं रहती है। जल से अभिषेक कीजिए, बेलपत्र को चढ़ाइए, रात भर इनका जागरण करने से यह मेहरबान हो जाते हैं। इनकी पूजा में इन्हें कुछ खास चीजें पसंद होती हैं, जैसे कि धतूरा बहुत पसंद है। भगवान शिव के सर से विष के प्रभाव को दूर करने के लिए धतूरे का प्रयोग किया गया था। इसीलिए इस बार जब आप मंदिर जाएं, अगर हो सके आपको धतूरा अर्पित करना चाहिए शिवलिंग पर। इससे शत्रु का भय भी दूर होता है, धन लाभ भी मिलता है। महागंगा, गंगा मैया जिन्हें हम कहते हैं, वो देवलोक से भगवान शिव की जटा से धरती पर उतरी हैं। इसीलिए सभी नदियों में गंगा पवित्र मानी जाती है। गंगा जल से भगवान शिव का अभिषेक करने से शिव जी जी अत्यंत प्रिय होते हैं। साथ ही साथ महाशिवरात्रि पर गन्ना आपको जरूर चढ़ाना चाहिए, अगर मिल जाता है तो। गन्ने की मिठास को सुख का प्रतीक माना जाता है। शास्त्रों में गन्ने को बहुत ही पवित्र माना गया है और माना जाता है गन्ने के रस से अगर शिवलिंग का रुद्र का अभिषेक किया जाए तो इससे धन धान्य की प्राप्ति होती है, ग्रह दोषों से मुक्ति मिलती है। अब हम बात करेंगे उस एक चीज की जो शिव जी को सबसे ज्यादा प्रिय है। जल से अभिषेक करते ही हैं, साथ ही साथ बेल पत्र से आपको उनका अभिषेक जरूर करना चाहिए। तीन पत्तों वाला बेलपत्र जो कहीं से कटा फटा ना हो, ऐसा बेलपत्र आपको भगवान शिव को चढ़ाना चाहिए। और क्यों चढ़ाते हैं तीन पत्तों वाला बेलपत्र? इसको त्रिदेव ब्रह्मा विष्णु महेश का प्रतीक माना गया है। महादेव सिर्फ एक बेलपत्र अर्पित करने से प्रसन्न होते हैं और इसीलिए उन्हें हम आशुतोष भी कहते हैं।
सामान्य तौर पर बेलपत्र में एक साथ तीन पत्तियाँ ही जुड़ी होती हैं, लेकिन कभी अगर आपको पाँच पत्तियों वाला बेलपत्र मिल जाए तो वो सर्वोत्तम माना जाता है। दोस्तों, बेलपत्र की महिमा की आज हम बात करेंगे। इसके वर्णन कई पुराणों में मिलता है, लेकिन शिव पुराण की जब हम बात करेंगे तो इसकी महिमा विस्तृत रूप से बताई गई है। कहा गया है, बेलपत्र भगवान शिव का ही प्रतीक माना जाता है। भगवान स्वयं इसकी महिमा को स्वीकारते हैं। बेल वृक्ष की जड़ के पास अगर आप शिवलिंग रख करके भगवान शिव की आराधना करते हैं तो हमेशा सुखी रहते हैं। बेल वृक्ष की जड़ के निकट शिवलिंग रखकर उस पर जल अर्पित करने से परिवार पर कभी भी कोई संकट नहीं आता। छोटा सा बेल वृक्ष जैसे तुलसी का गाछ आप घर पर रखते हैं, वैसे ही बेलपत्र का वृक्ष आपको घर पे रखना चाहिए और उसमें एक छोटा सा शिवलिंग आप स्थापित कर दीजिए। नर्मदेश्वर शिवलिंग रखिए, पारस शिवलिंग रखिए, स्फटिक शिवलिंग रखिए और उसकी आप रोज पूजन करिए, उस पर जल चढ़ाइए। आप देखेंगे आपके परिवार पर अगर संकट आने वाला है, दुख बहुत ज्यादा बढ़ गया है आपके परिवार पर, तो वो सब दूर हो जाता है। सह परिवार आप खुश और संतुष्ट रहते हैं। खासकर बेल वृक्ष के नीचे जब आप शिवलिंग रखते हैं तो उसे खीर का भोग लगाने से सोमवार के दिन परिवार में धन की कमी नहीं होती है और मनुष्य कभी भी निर्धन नहीं होता है। बेल वृक्ष की उत्पत्ति के संबंध में बहुत ही खूबसूरत बात बताई गई है स्कंद पुराण में। एक बार देवी पार्वती जी ने अपने लटाट से पसीना पहुंचकर फेंका था, जिसकी कुछ बूंदें मंदार पर्वत पर गिरी और इससे बेल वृक्ष उत्पन्न हुआ था। इस वृक्ष की जड़ों में गिरजा, तना में महेश्वरी, शाखाओं में दक्षयायनी, पत्तियों में पार्वती, फूलों में गौरी और फलों में कात्यायनी ने निवास करते हैं। कहा जाता है बेल वृक्ष के कांटों में कई शक्तियां समाहित होती हैं। देवी महालक्ष्मी जी का भी वास बेल वृक्ष में माना जाता है। इसलिए जो भी मनुष्य शिव पार्वती जी की पूजा बेलपत्र अर्पित करके करते हैं, उन्हें महादेव और माता पार्वती दोनों का आशीर्वाद मिलता है। दोस्तों, भगवान शिव और औघड़दानी है, जब देने पर आते हैं तो भक्त जो भी मांग ले बिना हिचक दे देते हैं। इसलिए सकाम भावना से पूजा पाठ करने वाले लोग भगवान भोलेनाथ को अत्यंत प्रिय होते हैं। भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए कठिन तपस्या और भोग सामग्री की आवश्यकता होती है, लेकिन शिव को आप सिर्फ बेलपत्र और जल चढ़ा दीजिए और वो प्रसन्न हो जाएंगे। इसका उत्तर क्यों है, इसका ये पसंद शिव जी जी को, उसका उत्तर आपको पुराणों में दिया गया है। समुद्र मंथन के समय जब हलाहल नाम का विष निकलने लगा था, विष के प्रभाव से सभी देवता जीव जंतु व्याकुल होने लगे थे। ऐसे समय में भगवान शिव ने विष को अपने अंजलि में भरकर पी लिया और विष के प्रभाव से स्वयं को बचाने के लिए शिव जी जी ने इसे अपने कंठ में धारण किया और जिससे शिव जी जी का कंठ नीला पड़ गया। शिव जी जी का नीलकंठ इसी वजह से कहलाते हैं और विष के प्रभाव से शिव जी जी का मस्तिष्क लेकिन गर्म होने लगा। जब शिव जी जी घबराने लगे तब शिव जी के मस्तिष्क पर सभी देवताओं ने जल उड़ेलना शुरू करा, जिससे मस्तिष्क की गर्मी शांत हुई और बेल के पत्तों की तासीर भी ठंडी होती है, इसलिए शिव जी जी को बेलपत्र चढ़ाया गया और इसी समय से शिव जी जी की पूजा चली और बेलपत्र से शुरू करी गई। बेलपत्र और जल से शिव जी जी का मस्तिष्क शीतल रहता है, इसीलिए शिव जी जी प्रसन्न होते हैं। और आप सबको पता होगा शिवरात्रि की कथा में भी एक प्रसंग आता है, बहुत ही खूबसूरत प्रसंग है कि जब शिवरात्रि की रात में जब शाम हो जाने की वजह से जब वो घर नहीं जा सका, बेल के वृक्ष के नीचे सो गया, रात बितानी पड़ी और नींद आने से वृक्ष से गिर न जाए इसलिए रात भर बेल पत्तों को तोड़ तोड़ कर नीचे फेंकता रहा। और जिस पेड़ के नीचे वह बैठा था वह बेल के वृक्ष के नीचे शिवलिंग था। अब बेल के पत्ते शिवलिंग पर गिरने से शिव जी जी प्रसन्न हुए और फिर शिव जी जी बेल के सामने प्रकट हुए और परिवार सहित बेल को मुक्ति का वरदान दिया। इसीलिए कहा जाता है बेल के वृक्ष के नीचे बैठकर पूजा पाठ करना पुण्यदायक होता है। दोस्तों, भगवान शिव के अंश अवतार हनुमान जी को भी बेलपत्र अर्पित करना चाहिए, इससे भी लक्ष्मी जी का वर पाया जाता है, घर की धन दौलत में वृद्धि होती है। और आपको बता दूं कि अगर आप सोमवार के दिन शिवालय में बेलपत्र चढ़ाते हैं या फिर महाशिवरात्रि के दिन बेलपत्र को चढ़ाते हैं तो आपको 108 कन्याओं का दान करने के बराबर होता है। दोस्तों, बेलपत्र लेकिन तोड़ना चाहिए जब उसका नियम होता है। जब भी आप मार्केट से खरीद रहे हैं तो ठीक है, अगर आपने घर पर बेलपत्र का वृक्ष लगाया है तो आपको पहले बोलना चाहिए अमृत भवा श्री वृक्षा महादेवाय प्रिय सदा गृहयामि तब पत्र्यानि च पूर्वार्थम शिव पूजनम। अमृत से उत्पन्न और ऐश्वर्य महादेव को हमेशा प्रिय है। भगवान शिव की पूजा के लिए हे वृक्ष, मैं तुम्हारे पत्र तोड़ता हूँ। टहनी से चुन चुन कर बेलपत्र तोड़ना चाहिए, कभी भी पूरी टहनी नहीं तोड़नी चाहिए और पत्ते इतनी सावधानी से तोड़ने चाहिए कि वृक्ष को कोई नुकसान न पहुँचे। और बेलपत्र तोड़ने से पहले और बाद में वृक्ष को मन ही मन धन्यवाद और प्रणाम करना चाहिए। चतुर्थी तिथि हो, अष्टमी हो, नवमी हो, चतुर्दशी तिथि हो, अमावस्या तिथि हो या संक्रांति के समय, इन दिनों में ये आपको बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए, एक दिन पहले तोड़कर रख देना चाहिए। शास्त्रों में विशेष दिनों पर पत्ते तोड़कर चढ़ाने से मना किया गया है। और अगर आपके पास नहीं है बेलपत्र तोड़ा हुआ तो जो बेलपत्र है या किसी और के द्वारा भी चढ़ाया हुआ है वो भी आप वापस से चढ़ा सकते हैं। और भगवान शिव को अर्पित करने के लिए नए बेलपत्र ना हो, चढ़ाए हुए पत्ते को बार बार धोकर चढ़ा सकते हैं। बेलपत्र नहीं मिलता है, वो भी नहीं मिलता है तो उसके स्थान पर आप चांदी का बेलपत्र चढ़ा सकते हैं, जिसे बार बार आप शुद्ध जल से धोकर शिवलिंग पर पुनः स्थापित कर सकते हैं। शिव जी को बेल पर अर्पित करते समय ध्यान रखें, जल की धारा जरूर चढ़ाएं। बिना जल के बेलपत्र बिल्कुल नहीं अर्पित करना चाहिए। और भगवान शंकर को बेलपत्र अर्पित करते समय सर्व कार्य या मनोकामना अपनी बोलनी चाहिए, वो सिद्ध होती है। बेलपत्र अर्पित करते समय बोले त्रिदलम अपारम त्रिनेत्रम चतराय त्रिजन्म पाप संभाय बेलपत्र शिवालनम। इस प्रकार से आपको बोलना चाहिए। तीन गुण, तीन नेत्र, त्रिशूल धारण करने वाले और तीन जन्मों के पाप को संहार करने वाले हे शिव जी जी आपको त्रिदल बेलपत्र अर्पित करते हैं।
ध्यान रखें, शिवलिंग पर जब भी आप बेलपत्र चढ़ाएं, हमेशा महादेव को बेलपत्र उल्टा अर्पित करना चाहिए, यानी कि पत्ते का जो चिकना भाग है, ऊपर का जो भाग होता है वो शिवलिंग के ऊपर होना चाहिए। बेलपत्र में किसी प्रकार के चक्र नहीं होने चाहिए। कीटों द्वारा बनाए जाते हैं ये सफेद चिन्ह, इनको हम चक्र कहते हैं और बेलपत्र के डंठल के मोटे भाग को वज्र कहते हैं, वो आपको नहीं चढ़ाना चाहिए। बेलपत्र तीन से लेकर के ग्यारह दलों तक के होते हैं। जितने अधिक पत्ते का हो उतना ही अधिक उत्तम माना जाता है। दो पत्तियों वाला बेलपत्र या एक पत्ती वाला बेलपत्र आपको नहीं चढ़ाना चाहिए। जब भी आप बेलपत्र चढ़ा रही हैं तो दूसरों ने अगर आपसे पहले चढ़ाया हुआ है तो उसका अनादर ना करें, उसको हटाने की जरूरत नहीं है। उसी के ऊपर आप अपने बेलपत्र को चढ़ाएं, ऐसा आप कर सकते हैं। और अगर आपको फीलिंग भी है कि नहीं मुझे डायरेक्ट शिवलिंग पर चढ़ाना है, तो जो पहले चढ़े हुए पत्ते हैं उन्हें आप शांति से पहले अलग रख दें, उसके बाद ही आपको अपने बेलपत्र चढ़ाने चाहिए। अगर बेलपत्र उपलब्ध ना हो, चांदी का भी बेलपत्र ना हो, बेल का वृक्ष कहीं से आपको दिख जाए, उसके सिर्फ दर्शन या तोड़ नहीं सकते हैं। सोमवार है, महाशिवरात्रि है, तो आप बेलपत्र तो नहीं चढ़ा सकते, सिर्फ बेल के वृक्ष को दर्शन करने से भी वही पुण्य की प्राप्ति होती है। इससे भी मनुष्य के सभी प्रकार के पाप और जितनी भी बुरी चीजें सारी नष्ट हो जाती हैं। तो दोस्तों, इस बार महाशिवरात्रि आ रही है और जो लोग भी सोमवार को पूजा करते हैं, किसी भी दिन शिवलिंग की पूजा करते हैं, जरूर इस बात का ध्यान रखें और आप एक बार भी बेलपत्र चढ़ा देते हैं तो आपके सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। बहुत सारे उपाय भी होते हैं बेलपत्र से। आगे आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताऊंगी। आज के लिए बस इतना ही। खिलखिलाते रहिए, मुस्कुराते रहें और ध्यान रखें कि महाशिवरात्रि के दिन इस बार बेलपत्र पहले से अरेंज करके रखें और बाबा भोलेनाथ को बेलपत्र जरूर चढ़ाने हैं। Take care friends, love you all. अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे जो भी शिव भक्त हैं उन सभी को बोले शिव में होने का वक्त आ रहा है। मैं तुझ में शिव तू मुझ में शिव, गाने का वक्त आ रहा है तो लग जाइए तैयारियों में। जोर शोर से शिव भक्ति में ओम नमः शिवाय का जप करें। शिव में लीन होने की रात आ रही है और इस रात को मिलकर हम रात्रि जागरण करेंगे। Take care friends, love you all. अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन सभी से शेयर करें। हम धीरे धीरे जानेंगे शिव जी को क्या पसंद है, क्या नहीं, कैसे व्रत को करना है, क्या उपाय करने हैं, क्योंकि महारात्रि है, महानिशा है और इस रात का पूरा पूरा सभी साधकों को बहुत बहुत बधाई हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक आप अवश्य करें।